पैसे एटने के लिए उनका ये स्टेटमेंट आगा आपने दीपक कलाल के साथ जो भी आपके बैक हिस्टिरे में पूरा उपन देखना पर उन्होंने ये कहा है कि शादी के इसका जबब में देना आप सबान कह रहा ही है वापस से राकी ने शादी जितनी भी की है वो पैसे हिए वो भी वो मो канा को होड़े जितने बी शादी के से जितने भी शादी के शितने बी हांसे और चितनों ने राकी से शादी करके जो जो भी पैसे लिए उनके सारों के बैक स्टीपेंट प्रूस लेके जाइए के पुली स्टेशन musants लेके, पुलीания पकला पूंस एक मिने यह चीजों का जवाब मैं आपको अभी मैं एक मिटा की फिल्कुर ने बगए चे मही ने आदिल को जील काट के हो जए येस देवन से पुलीस कस्टड़ी हुई थी उनकी उसके बाद हमने उसको चालेंज करके रिविजन करके वाफिस से पुलीस कस्टड़ी दिलवाई उनके पास बेल अप्लिकेशन फाइल किया था आपको मैं उनकी बेल अप्लिकेशन की कॉपी दूंगी जो उन्होंने अंधेरी कोट में फाइल की थी कहीं भी एक बार भी नहीं पिछले छे मैनों में ना उन्होंने ये सारे आरोप लगाए हैं ना ये सारी बाते कहीं हैं उन्हों के साथ एक औरत अत्याचार करती है उसको मारती है उसको ड्रग देती है वो बेगुना इंसान बिचारा उसको 19 साल बड़ी उमर की औरत से शादी करनी पड़ रही है वो इंसान जेल में गया है उसको सदा लग रही है उसको मीडिया में एक्सपोस किया जा रहा है छे मईने च पहर गया था चे मेंने कहीं भी आवास नहीं वो प्रेस कॉंफेंस जो कली गई थी क्यूंध उस दोरान जब वो पुलीस कस्टेडी में था क्यूंध उस दोरान उसके वकील ने कोई application फाइल नहीं की क्यूंध उस दोरान अपने आपको बेगुना साबित करने के लिए क्या मी आदिल ने एक भी अकॉइट ने की कि उन्हों में ना पुलीस कम्पनें किया है ना उन्होंने कोई पेटिशन फाइल किया है तो आज छे मैने बाद ऐसा क्या हो गया कि उनको मारना, पीतना, ड्रॉक्स देना उनके साथ जो भी अत्याचारों है वो बेचारा बेगुना इंसा इस औरत के अत्याचारों से इतना द्रस्ता, इतना द्रस्ता कि आज छे मैने बाद अचानक से उसको टाकत मिल गई वाइ नोट लीगल रेमिडी अवेलेबल है आपको अगर आप एक मर्द भी हो और किसी औरत ने आपके साथ बुरा किया है आपके साथ चालसाजी की है तो छे मैने तक क्यूं अगर जो कर राखी के शादी के सर्टिफिकेट्स और वीडियो उसने दिखाए उसने बेल के वक प्रूफ नहीं था तो आज जब वो प्रूफ एकटा कर सकता है इंसान जादा प्रूफ का भी एकटा करता है जब वो जेल के अंदर होता है उस वक्त उसने यहां तक भी नहीं बोला अपनी बेल अप्लिकेशन में के राखी और शादी शुदा की मेरे से जूर बोलके या चुछ reichen रिचिशा सफोंने साडी ही दा या जादा आपके बेल धियन जेल के अंदर फसे हुए थे वहां से निकलने कि वक्त यह सारी को यह सारी चीज़े रट रखनी चाहिए थी बाहर आने के बाद यह ड्रां में क्यों मैं अगर आपके पास पेपर है तो आपने मेडिया नहीं रूदानी चाहिए थी आपने सीधा वोड का रुक अपनाना चीए था पहले बाद छे मेना जेल में रहे कर आए क्या दुनिया को इतना नहीं पता कि वो जो छे मेना जेल में रहे वो राखी सावन के लिए नहीं रहे हैं वो उनकी एराणी गर्फिंट ने उन्होंने वहाँ पर उन्हों पर रेट का केस लगाया है मेरे लिए नहीं रहे हैं वो मेरे लिए यहां 22 दिन दे जो मुझे मारा था मुझे टॉचर किया था मैंने क्या देखा था मेरे घर में दुसरी लड़कों के साथ सेक्स कर रहे हैं लड़की लड़की लड़कों के साथ भी मैंने यह देखा मुझे मारने की खोशिश की दुब मैं ने किसी को तीन लाख कमूदा नहीं दिया, जो एरान किसी का नाम नहीं ले सकती. इरानी लड़की अपने लड़की अपना इसको बीप किजेगा, में किसी लड़की का नाम ले, उसकी गर्फरंडने, मैं दुनिया को बताना चाहती, सुनो. उसको नहीं पताता उसने मेरे साथि करी उसने अपनी गर्फरंड को जूड़ बोला मुझे भी जूड़ बोला मुझे consistent करता रहा वो मेरी उसको का रख़ी के लिए मैं चाहता हूं मैं star बनना क्याता हूं को reward पट्टी पड़े उसका शोषण करता रहा उस लड़की का शोषण करा जो स्टुडेंट थी तो मैंने किसी को कोई पैसे नहीं दिया है यह पैसे से को रियाद आ रहे